Hi guys this is Girish और आज मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी कहानी पेश करने जा रहा हूँ। ये कहानी है हमारे ही देश इंडिया से। एक बहुत बड़े सेठ थे जिनके चार बेटे थे और एक बेटी थी। तो क्या हुआ कि जो सेठ थे वो बहुत फेमस थे और बहुत दानवीर थे, हर किसी की हेल्प किया करते थे। तो एक दिन जो बेटी थी वो थोड़ी दूर ब्याही हुई थी और जो चार बेटे थे उसमें से दो की शादी हो रखी थी और जो दो थे वो अभी भी कमा रहे थे। फाइनली क्या हुआ कि जो सेठ था ना, उनकी मौत हो गई। सेठ की मौत के बाद में जब से बेटी को समाचार भिजवाया गया, भाई आपके पिता है वो आपसे मिलना चाहते हैं, ऐसे काफ़ी टाइम हो गया। उससे ये नहीं कहा गया कि उनकी मृत्यु हो गई है। तो जब वो मतलब बेटी जो थी वो उसे लग रहा था अभी काफ़ी समय के बाद अपने पिता से मिलने के लिए जा रही हूँ, तो बेटी ने क्या किया कि एकदम सज सवर के बहुत सारे गहने पहन के अच्छे से अभी मैं अपने पिता से लंबे टाइम के बाद मिलूँगी तो पापा बहुत खुश होंगे। तो वो निकल गई और जब वो वहाँ से निकली तो रास्ते के अंदर किसी ने उससे ये बात कह दी थी कि जो तुम्हारे पिता है उनका स्वर्गवास हो गया। तो बेटी ने क्या किया कि वो कपड़े चेंज कर लिए और वो जितने भी गहने थे उन्हें पोटरी में या गठरी में डाल दिया। अब पिता की सब यात्रा निकल रही थी। अचानक से क्या हुआ कि रास्ते में एक बंदा मिल गया और उसने क्या किया कि रास्ते में आकर उस सब यात्रा को रोक लिया। उसने कहा कि तुम्हें से सेठ जी का वारिस कौन है? तो उन्होंने कहा भाई हम चारों ही हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं सेठ जी से आठ लाख रुपए माँगता हूँ, अब बताओ तुम्हें से कौन देगा? तो बड़े वाले बेटे ने कहा कि भाई देख ऐसा है, मेरी तो फैमिली वगैरह है तो मैं तो दे नहीं पाऊँगा, मुझे नहीं पता। दूसरे बेटे ने कहा कि ऐसा है कि मेरे पास भी देने के लिए कुछ नहीं है क्योंकि काम धंधा मेरा भी तब ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा। पीछे बच्चे दो, उन्होंने कहा देखो भाई हम तो खुद ही अभी तक कमा रहे हैं, हमारे पास देने वेने के लिए कुछ नहीं है, तो सॉरी हम आपको कुछ नहीं पे कर सकते। फाइनली ये बात जब बेटी को पता चली तो बेटी ने कहा कि पापा के जितने भी पैसे हैं वो मैं आपको दूंगी। तो उन्होंने वो सारे जितने भी गहने थे उन्हें वो गठरी वो उस व्यक्ति को दे दी और उसे कहा कि ये हो जाएंगे करीब पाँच छः लाख के हैं और पीछे के जो दो तीन लाख रुपए बचेंगे वो आपको मैं मजदूरी करके रिटर्न कर दूंगी, है ना। बाकी मेरे जो पिता थे वो बहुत नामी व्यक्ति थे गांव के। तो उस व्यक्ति को ये सारा दृश्य देखकर वो भी द्रवित हो गया। उसने कहा कि सेठ जी की जो असली वारिस की हकदार है ना बेटा तू ही है, और रियलिटी यह है कि सेठ जी से मैं पैसे नहीं मांग रहा था, बाकी सेठ जी मुझसे आठ लाख रुपए मांग रहे थे। तो बेटा ये पकड़ आठ लाख रुपए, ये तेरे लिए, और असली इन आठ लाख रुपयों के हकदार तू ही है, कोई दूसरा कोई नहीं है। तो इस तरह से उसकी बेटी को है उसने आठ लाख रुपए दे दिए। लेकिन बेटी भी बहुत शानी थी, उसने वो आठ के आठ लाख रुपए अपने चारों भाइयों को दे दिए कि नहीं मुझे सिर्फ अपने भाइयों का प्यार चाहिए, मुझे उनकी धन प्रॉपर्टी कुछ भी नहीं चाहिए। ये कहानी हमें एक सीख देती है, ये कहानी हमें यही सीख देती है कि हमें हर परिस्थितियों के अंदर भी चाहे जैसी भी है हमें हमेशा फर्म डिटरमाइंड रहना चाहिए। Okay guys, if you like my video then please like, comment and subscribe also. Thank you.